नमस्कार तो कुछ दिन पहले मैंने आपको एक बात बोली थी कि मैं आपको एक ऐसी स्टोरी सुनाऊँगा जिसमें एक प्लेयर ने कैसे अपने आप पे इन्वेस्ट किया एंड वो अपनी कंट्री का पहला पहला मतलब कि footballer जो स्टार footballer होता है, पहला स्टार footballer बना और अपनी कंट्री में एक रोल मॉडल के जैसा बना जिसको काफ़ी लोगों ने फॉलो किया। और जो एक बात निकल के आई थी ना कि नील टेलर ने एक बात बोली थी जो हमारे indian ओरिजिन के प्लेयर है कि India needs a national hero जो कि अब्रॉड में जाके खेले और यहाँ पे इन्फ्लुएंस लेकर आए जिससे कि एक football का मार्केट तैयार हो। तो ऐसे मैं एक footballer की कहानी सुनाने वाला हूँ जो आते हैं जापान से और इनका नाम है Kazuyoshi Miura. आप में से कई लोगों ने इनका नाम सुना भी होगा क्योंकि ये दुनिया के सबसे ओल्डेस्ट footballer है, एक्टिव ओल्डेस्ट footballer. 57 इयर्स के अभी ये करंट में और प्रोफेशनली football खेल रहे हैं पोर्तुगल के सेकंड डिवीजन लीग में। तो आप सोच सकते हैं कि वो जो कहते हैं ना कि age is just a number, तो काजुयोशी जो है वो इसको बिल्कुल निभा रहे हैं कि 57 इयर्स के और प्रोफेशनली football खेल रहे हैं। आप इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ड्रीम कभी खत्म नहीं हो सकता अगर आप फिटनेस पे ध्यान दें तो। इन्होंने लगभग पांच डिकेड का football खेला है, 1980s से लेके आज 2020s में भी ये football खेल रहे हैं प्रोफेशनली। ये जापान के पहले सुपरस्टार footballer हैं और पहले जापानी footballer थे जिनको Asian player of the year का अवार्ड मिला था। तो इससे आप समझ सकते हैं कि इनकी कहानी में बड़ा दम होने वाला है। तो मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन्होंने बचपन में सोचा कि मेरे को बाहर निकलना चाहिए, बाहर निकले, ट्रायल्स दी और एक इतिहास बना दिया पूरे जापान के football हिस्ट्री में। तो 15 साल की एज में मियूरा जो है वो ब्राजील जाते हैं। तो ब्राजील में क्लब था एथलेटिको यूवेंटस, उसकी यूथ टीम को इन्होंने ज्वाइन किया और दिल में दिमाग में ठान लिया कि जब तक अब एक नाम नहीं बन जाता हूं तब तक वापस जापान नहीं जाऊंगा, चाहे कुछ हो जाए। और 4 साल बाद 19 साल की एज में जो सैंटोस क्लब है, मतलब दिग्गज क्लब जहां से पेले खेले हैं, नेमार खेले हैं, उस क्लब को इन्होंने साइन किया। अपना पहला प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्ट इन्होंने सैंटोस football क्लब के लिए साइन किया और लगभग 8 साल तक वो ब्राजील में ही खेलते रहे, जापान नहीं गए। और तब तक जापान में वो एक सुपरस्टार बन चुके थे। जापान में जब पहली बार जे लीग हुई थी 1993 में, तो उस लीग के बेस्ट प्लेयर भी बने थे। उसके बाद इन्होंने एक और हिस्ट्री बनाई थी 1994 में सीरी ए क्लब जेनेवा एफसी जो है उन्होंने मियूरा को ऑफर किया और पहले जापानी footballer या पहले ईस्ट एशियन footballer थे जिन्होंने सीरी ए में खेला। तो ये इतने बड़े-बड़े कारनामे इन्होंने करे, इसके लिए ही एक रोल मॉडल के जैसा इनको जो जापान के यंग फुटबॉलर्स थे, यंग फैंस थे, वो इनको एक रोल मॉडल के जैसे देखने लगे। अब आपके दिमाग में आएगा ये तो उनके इंडिविजुअल रिकॉर्ड्स या हिस्ट्री हो गई, उन्होंने जापान के football के लिए बहुत बड़ा कारनामा क्या किया? तो उन्होंने जापान football के लिए भी एक हीरोइक परफॉर्मेंस किया था। 1997 की बात है, वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन चल रहे थे 1998 वर्ल्ड कप के।
तब तक जापान ने वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई नहीं किया था। उस वर्ल्ड कप क्वालिफायर में चौदह गोल मारे मियूरा ने और पहली बार जापान को वर्ल्ड कप के लिए क्वालिफाई करवाया। तो ये एक और उनका एक ऐसा कारनामा था जिससे लोगों ने उनको अपना एक मोटिवेशन मान लिया कि मियूरा इज़ द प्लेयर जो कि हमारे आइडल हो सकते हैं। तो इतने सारे काम उन्होंने किए, फॉरेन में खेला, ब्राजील में खेला, पहले प्लेयर बने जिन्होंने सीरिया खेला और जापान को पहली बार वर्ल्ड कप क्वालिफाई करवाने में भी बहुत अहम भूमिका निभाई। और आज की डेट में भी वो आइडल है कई लोगों के लिए जो सोचते हैं कि एज निकल गई, अब तो बहुत मुश्किल है कुछ करना। तो 57 इयर्स की एज में वो पोर्तुगल का टॉप डिवीजन जो सेकंड लीग होती है उसमें खेल रहे हैं, जो कि स्टिल कहीं indian footballer उसमें जाके नहीं खेल सकते आज की डेट में भी। इतना टफ है ना कंपटीशन में इतना एज वाला बंदा खेल रहा है और ऐसा नहीं कि वहां पे मजबूरी में खिलाया जा रहा है, परफॉर्मेंस भी दे रहा है वो, इवन उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड भी किया गया है। तो ये भी जे वन लीग के प्लेयर ऑलरेडी ये लोन पे उधर गए हैं, तो इतने टॉप डिवीजन प्लेयर आज भी है वो। तो मैं इस बारे में क्यों बता रहा हूं, बिकॉज मैं आपको यही बता रहा हूं कि क्यों इंडिया को एक ऐसा प्लेयर चाहिए जिसको लोग एक रोल मॉडल के जैसा देखें, जो अब्रॉड में जाके अपने आप को प्रूव करे कि yes Indians can do it, और फिर उसको जो है यहाँ के फुटबॉलर्स फॉलो करें। जो यहाँ पे भी होड़ लगी है ना कि isl में पैसा कमाना है, यहाँ पे बड़े घर बनाना है, ऑडी लेना है, ये वाली होड़ से निकल के हम कंट्री के लिए सोचना चालू जो करेंगे ना कि जो मियूरा ने सोचा कि I want to do something for my country, मुझे एक बड़ा प्लेयर बनना है, मुझे मेरी कंट्री को कहीं पहुंचाना है, वो निकले, वो ब्राजील गए, ब्राजील पंद्रह साल की एज में, ठीक है, और उन्होंने आठ साल तक ब्राजील में ही रहे, वहां अपने आप को बनाया, तपाया और उस काबिल बनाया कि वो जापान की नेशनल टीम में भी खेलें और पूरे वर्ल्ड में उनका नाम चले, और जापान को उन्होंने वर्ल्ड कप क्वालिफाई भी करवाया। बिकॉज आप बोल सकते हैं कि टीम, पूरे टीम वर्क ने करवाया, बट स्कोरर वो थे, चौदह गोल मारे उन्होंने। तो ये एक बात है कि अपने इंडिया में भी एक ऐसा प्लेयर चाहिए जो चौदह, पंद्रह, बारह, तेरह की एज में फॉरेन जाए, उधर ही रहे, उधर अच्छे क्लब में खेले, जैसे कि मियूरा ने खेला, उन्होंने एथलेटिको यूवेंटस में खेला, उसके बाद सेंटोस में खेला, तो अच्छे क्लब्स में खेला। तो ऐसे उधर जाके हमारे प्लेयर्स एक अच्छे क्लब्स में खेले, एक है ना आइडलाइज हम उसको कर पाए, ऐसा कुछ कर पाए। और फिर जब वो इंडिया की टीम से खेले, नेशनल टीम से, और कोई ऐसे बड़े कारनामे करके दिखाएगा, तब हमारे indianfootball का मार्केट जो ऊपर जाएगा ना, कमाल ही हो जाएगा। तो आपको ये स्टोरी कैसी लगी जो मियूरा की स्टोरी है कि मियूरा ने जो अपनी कंट्री के लिए इतना कुछ करके दिखाया, वो एकदम काबिल तारीफ बात है। और still he is a motivation for many players, मतलब यंग प्लेयर्स के लिए भी और जिनकी एज हो चुकी है ऐसे प्लेयर्स के लिए भी। तो आपके इसके ऊपर क्या थॉट्स है? क्या आपको भी लगता है कि मियूरा के जैसे किसी प्लेयर को स्टेप अप करना चाहिए, बाहर निकलना चाहिए और अपनी कंट्री के लिए कुछ करना चाहिए, मतलब पैसा थोड़ी देर छोड़ देना चाहिए कि आठ दस साल पैसा भूल जाओ, फिर जब कुछ बन जाऊं आऊं, फिर भाई पैसा भी कमा लेना और indian टीम के लिए कुछ करके भी दिखा देना। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है, आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।